Hello dear viewers, मैं हूँ बधू और स्वागत है आपका मेरी चैनल Twins Mamami मेरे नए वीवर्स को मैं बता दूँ कि ये एक pregnancy और parenting related channel है और इसमें मैंने कई topics पे बाते की है related to parenting as well as pregnancy Pregnancy में हर week में किस तरीके से आपके baby का development होता है किस तरीके के tests and scans से आपको गुजरना पर सकता है क्या क्या complications आ सकते हैं और उनको doctors कैसे manage करते हैं एक rough way में मैंने ये सब कुछ आपको बताया है इसके साथ साथ science of labor, true या false labor की जो भी differences है या फिर अपनी C-section की जो भी मेरी experience रही है delivery की experience रही है, full pregnancy की journey की experience रही है ये सब कुछ मैंने शेयर किया है ताकि एक would-beam mom के लिए असान हो जाए physically या जरस्मेंटरी तयार होने के लिए for embracing motherhood 39 से 40 weeks पहुंचते पहुंचते अब आपके baby को full term कहा जाता है यानि की आपका baby बिलकुल तयार है बाहर की दुनिया में आने के लिए अब आपको pre-term delivery या early term का कोई टेंशन लेनी की जरुरत नहीं है इस दौरान कई महिलाओं को naturally labor शुरू हो जाता है और उसके आगे उनकी delivery हो जाती है या फिर कुछ cases में ऐसा हो सकता है कि इस week भी आपकी delivery के कोई लक्षन आपको नजर ना आए अगर ऐसा भी है तो ये भी काफी normal सी बात है तो चलिए जानते हैं अगर आपका बच्चा इस हफते भी आपके गर्व में रहा तो कैसे developments उसमें होते हैं क्या कोई development बाकी अभी भी है So pregnancy के इस अंतिक चलन में baby almost 20 inches लंबा हो जाता है और अभी भी उसके brain की कुछ developments होते रहते हैं मतलब baby is still becoming more smarter every day उनके नाखुन इतने बड़े होचिके होते हैं कि वो अब fingertips को cross करने लगते हैं इस हफते अकसर doctors एक bio-physical profile जिसमें की ultrasound scan as well as non-stress test किया जाता है यह शिरूर करते हैं इस बात को ensure करने के लिए कि आपके baby का जो भी status है गर्व के अंदर वो बिलकुल सही है और अगर इसमें कोई भी परिशानी दिखे तो अकसर labor induce करवाया जाता है या फिर कुछ cases में C-section प्लान किया जा सकता है Braxtonics Contractions पिछले कई हफतों की तरह इस हफते भी एक आम अकरेंस होता है Braxtonics Contractions या Practice Contractions आपके True Labor Contractions से कैसे different होते हैं और आप किस तरीके से इन दोनों में फर्ग कर सकती है इस बारे मेरा already published वीडियो है एक True vs False Labor Contractions नामक आप उस वीडियो को देखिए आपके यह जानना बहुत जरूरी है कि True Labor क्या होता है और यह Practice Contractions क्या होते हैं इस दौरान बेबी काफी low level में you know मौझूद होता है lower in the pelvis तो इसी वज़े से आपके pelvic area में एक दबाव सा आपको महसूस हो सकता है डिसकमफर्ट सा महसूस हो सकता है और बहुत बार pelvis और vaginal area में एक महीला को एक बहुत ही अजीब सा sensation सा feel होता है एक sharp lightning सा sensation बाइनाव आपको लेबर के साइन्स के बारे में एक अच्छा knowledge जगलप करना बहुत जरूरी होता है तो अपने डॉक्टर से बात कीजिए इस बारे में सीखिए समझिए और इसके लिए आप मेरे previously published वीडियो को भी देख सकते हैं उसमें मेने science of labor के मारे में सब कुछ details में discuss किया हुआ है अगर कोई complications हो आपकी pregnancy में या आपको twins या multiples हो तो इस दौरान डॉक्टर आपका labor induce करवा ही देंगे या फिर twins और multiples के case में अकसर क्या होता है एक baby bridge position में होता है या फिर वो थोड़े diagonal सी position में होते हैं इसे में हो सकता है आपको एक plant cesarean section के दौरा डेलिवर करने के डॉक्टर सलाव दे मैंने आपको अपने previous videos में भी कहा है कि twins के लिए 37th week of pregnancy को full term माना जाता है so 39th week तक अगर आप किसी तरह पहुँच करई तो अब तो sure है कि आपके doctors आपको delivery के लिए कहेंगे या आपको prepare रहना चाहिए कि delivery very soon होने वाली है so अब बस last minute checks अपना कर ले अपनी गाड़ी तयार रखे क्योंकि किसी भी वात हो सकता है आपको hospital जाना पड़े hospital bag तयार रखे hospital bags are related मैंने कई बार discussions की हुई है इस बारे में a detail video भी है मेरे चैनल में आप चाहें तो last minute एक बार फिर से check कर सकती है कि क्या कुछ मिस्तों आपने नहीं किया अपने hospital bag में रिलाक्स टेने की कोशिश करें थोड़ा घर के अंदर ही टेहल वहल लिया करें अपनी ब्रद circulation को अच्छा रखें तीखा जला भुना इस तरीके का खाना ना खाएं जितना हो सके रेस्ट करने की कोशिश करें और बस बहुत जल्दी ही आपका बेबी आपकी गोद में होग उसके बारे में जानने के लिए मेरे चानल को सब्स्ट्राइब कर लीजिए और उससे भी जदा इंपॉर्टन है अब पैरेंटिंग के बारे में सीखना ब्रेस्फीडिंग से रिलेटेड करी मुश्किलाहट एक नई मा को आती है किस तरीके से वो ये डिसाइड करें कि उनक में लिंक दे दूँगी अब चाहे तो उन वीडियो को देख कर भी और बहतर तरीके से तयार हो सकती है आने वाले दिनों के लिए थैंक यू सोबच पर वचिंग मैं चैनल सी यू सून तिल एन टेक गुट केर